जब एक नौवीं फेल आदमी बिहार का पर्यटन मंत्री बनता है, तब वह काम होने लगता है जो काम अब तक पढ़े लिखे मंत्रियों ने, पढ़े लिखे नेताओं ने बिहार में करने के लिए अपने सपने में भी नहीं सोचा था। बिहार के इतिहास में पहली बार बिहार के अंदर ट्रेवल एंड टूरिज्म फेयर हो रहा है। अब यह क्या होता है? तो इसमें केवल भारत नहीं बल्कि विदेश के प्रतिनिधि आएंगे पटना। पटना वो आ चुके हैं। आज और कल ये पूरा का पूरा जो फेयर होगा, जो कार्यक्रम होगा, वो किया जाएगा। और इसके माध्यम से फायदा क्या होगा बिहार सरकार को, बिहार को? तो जो विदेशी लोग आएंगे, विदेश के प्रतिनिधि आएंगे, वो लोग अपने देश में जाकर वहां पर बिहार के अंदर जो पर्यटन स्थल है उनके बारे में बताएंगे, वहां पर प्रचार प्रसार करेंगे। और जैसे आप, हम या कोई बिहारी देश के किसी दूसरे राज्य में या किसी दूसरे देश में कहीं घूमने जाता है, वैसे ही लोग बिहार में घूमने आएंगे। तेजस्वी यादव के पर्यटन विभाग की तरफ से जो कुछ किया जा रहा है वो वाकई में तारीफ की लायक है और जो काम तेजस्वी यादव अच्छा कर रहे हैं उस पर तारीफ होनी भी चाहिए। इसी पर आगे बातचीत करेंगे, आपको सब कुछ बताएंगे। बाकी नमस्कार, मेरा नाम है मोहित कुमार सिंह और आप जनता जंक्शन देख रहे हैं। अब तक बिहार के इतिहास में बिहार सरकार ने कभी भी ट्रेवल एवं टूरिज्म फेयर नहीं किया था। अब तक, आज तक कभी ऐसा होता भी नहीं था कि पर्यटन के लिहाज से बिहार सरकार या जो उस वक्त का पर्यटन मंत्री होता था वो कभी इतने इतने सीरियस तरीके से जो पर्यटन का क्षेत्र है उसको लेकर सोचे, उस पर काम करे। लेकिन तेजस्वी यादव के आने के बाद सब काम होने लगा। नौवीं फेल भले तेजस्वी यादव हो, नौवीं फेल भले उनको जो विपक्ष के नेता है, विरोधी है वो कहते हो, लेकिन तेजस्वी का काम कुछ क्षेत्रों में इतना अव्वल दर्जे का है कि उसका कोई बराबरी नहीं कर सकता। अब जो सात और आठ तारीख को, मतलब कि आज और कल पटना में जो ट्रेवल एंड टूरिज्म फेयर हो रहा है, उसमें क्या होगा? उत्तर प्रदेश, झारखंड, महाराष्ट्र, तमाम अलग-अलग राज्यों के प्रतिनिधि आएंगे। यहां पर वो आकर के यहां पर सरकार टूरिज्म को लेकर क्या कुछ कर रही है उसके बारे में जानकारी लेंगे। और इस बात को समझिए कि अब अगर मान लीजिए कि अगर मुंबई से कोई बस चलाया जाए, कोई ट्रेन चलाया जाए, अगर वहां से कोई गाड़ी चले जो आपको गया लेकर आए, तो वहां से टूरिज्म बढ़ेगा, लोगों को पता चलेगा कि गया जाने का रास्ता आसान है, वहां पर जाएंगे तो हमको बढ़िया घूमने को मिलेगा, तो लोग वहां से घूमने आएंगे।
ऐसे ही हर जगह पर टूरिज्म का विस्तार होता है और इस वक्त पर तेजस्वी यादव यही काम बिहार में कर रहे हैं। नेपाल, श्रीलंका इन जैसे देशों से भी प्रतिनिधि आए हैं। पूरे बिहार से जो ट्रेवल एजेंट होते हैं, जो बड़े-बड़े ट्रेवल कंपनियों को चलाते हैं, उन तमाम लोगों को बुलाया गया है। अब वो तमाम लोग आएंगे तो उनके आने से फायदा यह होगा कि हर जगह पर जो कनेक्टिविटी है, गाड़ी का पर्यटन स्थलों को जोड़ने का, वो तैयार होगा और इसके जरिए बिहार में पर्यटन का क्षेत्र जो है, पर्यटन के क्षेत्र में वृद्धि होगी, पर्यटन बिहार का बढ़ेगा। और बिहार का पर्यटन बढ़ेगा तो सरकार को फायदा होगा। सरकार को फायदा होगा मतलब कि आपके राज्य बिहार को फायदा होगा। दूसरी बात, अगर कोई बाहरी आदमी कहीं पर घूमने जाएगा तो वहां पर जाएगा तो उस शहर के जो लोग होंगे उनको डायरेक्टली इनडायरेक्टली रोजगार मिलेगा, उनको रोजगार मिलता है। वहां पर जो व्यापारी होंगे, दुकानदार होंगे छोटे, उन तमाम दुकानदारों की बिक्री बढ़ेगी और इस प्रकार से पूरी की पूरी अर्थव्यवस्था जो है वो पर्यटन पर, जो कई कई शहर हैं उनका पूरा का पूरा अर्थव्यवस्था इसी प्रकार के पर्यटन पर आधारित है। फिलहाल बिहार सरकार में तेजस्वी यादव पर्यटन को लेकर उनका विभाग जो कुछ कर रहा है, इसके बारे में आप क्या सोचते हैं कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा। बाकी तेजस्वी यादव का काम वाकई में तारीफ के लायक है। तेजस्वी यादव को चाहे विरोधी नौवीं फेल कहें, लेकिन नौवीं फेल ने एक उदाहरण सेट किया है कि आखिरकार अगर आप काम करना चाहेंगे तो डिग्री वालों से बेहतर काम बिना डिग्री वाला कोई नेता भी कर सकता है। आपकी क्या प्रतिक्रिया है कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा। आगे जो भी तमाम जानकारी, तमाम अपडेट आएगा, सब कुछ आप तक पहुंचाएंगे। कैमरे के विशाल खड़े हैं और मैं मोहित कुमार सिंह। बहुत बहुत धन्यवाद।